दोस्तों, एक समय ऐसा था जब karishma kapoor और ajay devgn की शादी होने वाली थी, मगर ऐसा क्या हुआ जो ये दोनों हमेशा के लिए अलग हो गए? आइए जानते हैं इस वीडियो में। ajay devgan, karishma kapoor और kajol तीनों ही 90 के दशक के सुपरहिट स्टार्स रहे हैं। इन तीनों के बीच रहे लव ट्रायंगल ने खूब सुर्खियां भी बटोरी, लेकिन इन स्टार्स ने कभी खुलकर रिश्तों को नहीं स्वीकारा, खासकर karishma और ajay devgn ने। एक समय ऐसा था जब karishma kapoor और ajay devgn की शादी करने की अफवाह तक उड़ गई थी। अजय और karishma फिल्म जिगर में करीब आए थे। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों में नजदीकियां बढ़ी थी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इसके पहले अजय रवीना टंडन को डेट कर रहे थे। जिगर के बाद सुहाग, धनवान और सरगम जैसी फिल्मों में अजय और karishma kapoor साथ नजर आए। एक साथ फिल्में करते हुए दोनों को एक दूसरे के साथ गुजारने को काफी समय मिला और दोनों नजदीक आते गए। लेकिन 1995 में आई फिल्म हलचल के साथ ajay devgn की जिंदगी में kajol की एंट्री हो गई थी। इस फिल्म के सेट पर kajol और ajay devgn नजदीक आने लगे। kajol जब ajay devgn से पहली बार मिली तो उन्हें काफी शांत लगे, जो अपनी दुनिया में रहते थे, लेकिन धीरे-धीरे दोनों की दोस्ती होने लगी। kajol उन दिनों अपने एक दोस्त कार्तिक मेहता को डेट कर रही थी और उनके साथ अपने रिश्ते में मुश्किलों का सामना भी कर रही थी। अच्छे दोस्त होने के नाते अजय और kajol अपनी परेशानियों पर चर्चा करते थे और एक साथ काफी समय बिताते थे। इससे उनका रिश्ता मजबूत हुआ और दोनों करीब आ गए। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एक बार kajol और अजय एक साथ बैठे थे, तभी karishma kapoor का फोन अजय के पास आया और पीछे से आ रही फीमेल आवाज सुनकर वो भड़क गई। ajay devgn ने भी बाद में kajol के साथ अपना रिश्ता स्वीकार लिया और इस तरह karishma उनकी जिंदगी से आउट हो गई। फरवरी 1999 में ajay devgn और kajol शादी के बंधन में बंध गए।